Hi everyone, next JS के इस पार्ट के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Static Site Generation के बारे में, जिसको हम लोग शॉर्ट फॉर्म के अंदर SSG भी बोल देते हैं। ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है, इंटरव्यूज के अंदर डायरेक्टली पूछा जाता है। Static Site Generation करने का प्रोसेस समझा दो। क्यों? Because इस फीचर की हेल्प से आपकी एप्लीकेशन की परफॉर्मेंस एंड स्पीड दोनों काफी हद तक बढ़ जाती हैं। कैसे आपको इस वीडियो के अंदर पता चल जाएगा। पॉइंट्स के साथ में स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले मैं समझाऊंगा आपको SSG होता क्या है। उसके बाद में एक सर्विस फाइल बनाएंगे जिसके अंदर हम लोग API को कॉल करेंगे। सर्विस फाइल उसी को बोलते हैं जिस फाइल के अंदर हम लोग API call करते हैं, ठीक है। उसके बाद में API वाले डाटा को हम लोग डिस्प्ले करवा देंगे स्क्रीन के ऊपर, Dynamic Routing यूज करेंगे और बिल्ड बनाएंगे SSG के साथ में। और आपको दिखा भी दूंगा कि ऐसे आप पहचान सकते हो कि ये बिल्ड हमारी SSG के साथ है, ठीक है। और कुछ और इंटरव्यू क्वेश्चंस हैं, उनका आंसर आपको इस वीडियो के अंदर मिल जाएगा। ये प्लेलिस्ट है, 32 वीडियोस आ चुकी हैं और भी बहुत सारी वीडियोस आएंगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का। ये प्लेलिस्ट आपकी डेफिनेटली हेल्प करेगी Next.js की जॉब और Next.js के प्रोजेक्ट के अंदर भी। अब आते हैं हमारे पहले क्वेश्चन की तरफ कि SSG होता क्या है। इसको समझने के लिए ना आपको पहले रेंडरिंग प्रोसेस समझना पड़ेगा। देखो Next.js के अंदर आप लोग दो तरीके से रेंडरिंग करवा सकते हो, एक सर्वर साइड के अंदर करवा सकते हो, एक क्लाइंट साइड के अंदर करवा सकते हो। सर्वर साइड के अंदर आप जब रेंडरिंग करवाते हो ना तो उसको हम लोग बोलते हैं प्री रेंडरिंग, और उसके अगेन दो पार्ट होते हैं। अगर आपको ये चीज सारी की सारी जो मैं चीज आपको बता रहा हूँ ना बहुत ज्यादा डिटेल में समझनी है ना, तो आप ये वाली वीडियो देखना, video number 16 rendering in Next.js। यहाँ पे मैंने सब कुछ एक एक चीज विद डायग्राम एंड ऑल समझाया है। अभी मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ because मैं सब कुछ नहीं समझाने वाला इस पार्ट के अंदर, Static Site Generation बताऊंगा डिटेल के अंदर, ठीक है। अच्छा, तो होता क्या है कि, अ, जो हम लोग, अ, सर्वर साइड के अंदर हमारा कोड रेंडर होता है उसको हम लोग बोलते हैं प्री रेंडरिंग। और प्री रेंडरिंग होती है हमारी दो तरीके से, उसको बोलते हैं पहले तरीके को सर्वर साइड रेंडरिंग और दूसरे तरीके को बोलते हैं static site generation. Server side rendering तब होती है जब हम लोग किसी पेज को कॉल करते हैं और उसका कोड, कोड सर्वर साइड पर ही जेएस से एचटीएमएल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, एचटीएमएल टैग्स के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। मान लो आपने यहाँ पे अब अबाउट वाला पेज, यहाँ पे अबाउट वाला पेज या किसी लिंक पर क्लिक करने पे अबाउट वाला पेज लोड हो रहा है, तो सर जैसे आप लोग उस पेज को क्लिक करोगे ना तो सर्वर के ऊपर रिक्वेस्ट जाएगी कि भाई ये पेज लोड करो, तो सर्वर साइड के ऊपर ही वो जो जेएस का कोड होगा वो एचटीएमएल के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा और आपको दिख जाएगा। लेकिन Static Site Generation के अंदर क्या होता है, जैसे आप लोग बिल्ड बनाते हो ना उसी टाइम के ऊपर आपका जेएस का कोड एचटीएमएल के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और मैं आपको करके भी दिखाऊंगा, मैं ये सब कुछ करने के बाद में बिल्ड बनाऊंगा और तभी मैं आपको दिखाऊंगा कि ये देखो हमारा जो कोड है वो एचटीएमएल के अंदर कन्वर्ट हो गया है, ठीक है। अच्छा, पहला, पहली चीज समझ में आ गई। अब हम लोग एक सर्विस फाइल क्रिएट करते हैं, तो उसके लिए मैं क्या करता हूँ, अच्छा ये हमारा आउटपुट है और ये वाली API हम लोग यूज़ करने वाले हैं यूजर्स वाले, इसके अंदर 10 यूजर्स हैं। अ, ये काफ़ी सही रहेगी यूज़ करने के लिए, ठीक है। Because अगर मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा डाटा ले लूँगा 100-150 यूजर्स का, तो इतने सारे पेजेस बन जाएंगे एक साथ, तो वो आपको ज़्यादा अच्छे नहीं लगेंगे और टाइम भी लगेगा बिल्डिंग, बिल्ड बनने में थोड़ा सा। बट, अ, 10 ही यूज़र हैं तो आराम से इसमें काम चल जाएगा। सो, सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, अ, एक फोल्डर बना लेता हूँ बाहरी, इसका मैं यहाँ पे सिंपली, अच्छा नोट्स के अंदर नहीं बनाना यार, इसके अंदर मैं रख लेता हूँ लेट से सर्विस, सर्विसेज रख लो, सर्विस रख लो, जो भी आपको इसका नाम रखना है, ठीक है। और यहाँ पे कर देता हूँ, कोई भी एक फाइल का नाम रख सकते हो, जैसे कि गेट यूजर्स डॉट जे एस, ठीक है। जो भी आपको नाम रखना है वो रख सकते हो, कोई जरूरी नहीं है कि सेम नाम ही रखना है। उसके बाद में आप लोग क्या कर सकते हो, सिंपली एक कॉन्स्ट ले लो और इसमें कर सकते हो रिजल्ट इक्वल टू, यहाँ पे आप अवेट यूज़ कर लो और यहाँ पे फेच मेथड यूज़ करोगे, ठीक है। और आपको पता है कि फेच मेथड के अंदर हम लोग हमारे एपीआई का यूआरएल दे देते हैं, ये मैं आपको बहुत बार समझा चुका हूँ, बट अगेन थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है। अच्छा, ये सब करने के बाद में, अच्छा देखो एपीआई कॉल के लिए मैं वीडियोस बना चुका हूँ, बहुत से लोग यहाँ पे ये ना बोलें कि एपीआई कॉल ये फटाफट से क्यों बता रहे हो, फेच क्या होता है, अवेट क्या होता है, डिटेल के अंदर बताओ ना। इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इवन सेम ही तरीका होता है जैसे हम लोग Next JS के अंदर, React JS के अंदर या फिर कोर जावास्क्रिप्ट में कॉल करते हैं एपीआई, इसका तरीका सेम ही होता है, ठीक है। यहाँ हम लोग रिटर्न कर देंगे, रिटर्न के अंदर सिंपली आप कर सकते हो रिजल्ट डॉट जेसन, इसको हम लोग जेसन में कन्वर्ट करके उसको यहाँ से सेंड कर देंगे, ठीक है, सिंपल है। और अगर आप चाहते हो तो इसको एक फंक्शन के अंदर भी रख लो, मैं इसको एक फंक्शन में रख लेता हूँ, जिसका मैं यहाँ पे कर देता हूँ एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट और यहाँ पे कर देता हूँ फंक्शन का नाम हम लोग कुछ भी रख सकते हैं, जैसे कि गेट यूजर्स, फाइल के नाम के बराबर ही रख लेते हैं, बेटर रहेगा, ठीक है। एंड इसको हम लोग यहाँ पे कर देते हैं असिंक, इस तरीके से। आप चाहो तो इसको फॉर्मेट भी कर सकते हो, जी मैंने थोड़ा सा इसको फॉर्मेट भी कर दिया, ठीक है। अब हम लोग क्या करते हैं, एक एस आर सी वाले के अंदर एक अलग से मैं फोल्डर क्रिएट करता हूँ, जिसका मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ लेट से यूज़र लिस्ट कर देता हूँ, कुछ भी नाम रख सकते हो। मैंने यहाँ पे इसका नाम रख दिया यूज़र्स। सो इसके अंदर हम लोग अच्छा यूज़र्स रख देता हूँ बिकॉज मल्टीपल यूज़र्स होंगे ना, यूज़र्स रख दिया मैंने। और इसके अंदर मैं क्या करता हूँ, एक पेज डॉट जे एस नाम से फाइल भी क्रिएट कर देता हूँ। अब इसके अंदर फटाफट से मैं कोड लिखूंगा, एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट फंक्शन और फंक्शन का नाम लेट से लिख देता हूँ, यहाँ पे पेज ही रख दूंगा तो ही चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा नहीं कि नहीं चलेगा। और यहाँ पे रिटर्न करेंगे हम लोग, रिटर्न करने से पहले आ, अच्छा पहले रिटर्न ही कर देता हूँ यार, ताकि एटलीस्ट आपको कुछ आउटपुट दिखाई दे। यहाँ पे करता हूँ H one tag user list, ठीक है। तो अगर हम लोग यहाँ पे आके यहाँ पे लिखते हैं यूजर्स, तो कुछ नहीं दिखा आपको। रीज़न बीइंग क्या गड़बड़ करी, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे सर्वर रन नहीं करा। तो करता हूँ npm run dev, ठीक है। तो इससे हमारा एप्लीकेशन की डेवलपमेंट बिल्ड स्टार्ट हो जाएगी। इसको एक बार के लिए रिलोड कर लेते हैं, ये चलना चाहिए, ठीक है, ये दिख गया, ग्रेट। अब हम लोग जो हमने एपीआई कॉल करी थी ना यहाँ पे, इसकी लिस्टिंग हम लोग यहाँ पे दिखाएंगे। और इसकी लिस्टिंग दिखाने के लिए हमें सबसे पहले इसको इंपोर्ट भी करना पड़ेगा। सो सिंपली आप लोग यहाँ पे लिख सकते हो इंपोर्ट समथिंग, इंपोर्ट हमारा क्या था, गेट यूजर्स ना, इस तरीके से इसको हम लोग इंपोर्ट कर लेते हैं। चाहो तो एट द रेट भी यूज़ कर सकते हो, बट दैट्स ओके, इसने इसी तरीके से कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है, चलेगा। अच्छा, इसके करने के बाद में हम लोग यहाँ पे एक और कांस्टेंट ले लेते हैं, यहाँ पे कर लेते हैं get users, get user list कर लेता हूँ, वो बेटर रहेगा। और इसको हम लोग यहाँ पे गेट यूजर्स, ये वाला जो फंक्शन है इसको कॉल भी कर लेते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में आप लोग क्या कर सकते हो, चाहो तो एक और कांस्टेंट ले सकते हो, यहाँ पे ले सकते हो यूजर लिस्ट, या फिर यूजर्स कर लो, यूजर्स इक्वल टू अवेट, कुछ भी नाम रख सकते थे आप इसका, मैंने इसका बस ये रख लिया गेट यूजर लिस्ट, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे अच्छा, इसको हम असिंक भी बना देते हैं बिकॉज इसको वेट करना पड़ेगा तो ये प्रॉपरली काम कर रहा है। अब चाहो तो आप यहाँ पे चेक भी कर सकते हो कि डाटा हमारे पास मिल रहा है कि नहीं मिल रहा। सबसे पहले तो लॉग करो यूजर्स, और इसको हम लोग चेक करते हैं हमारे यहाँ पे कि डाटा हमारे पास आ रहा है कि नहीं आ रहा। देखो पूरा पूरा डाटा यहाँ पे हमें डिस्प्ले हो रहा है, दैट मीन्स ये डाटा हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। ग्रेट। अगर मैं इसको यहाँ से आ, हटा के जस्ट नॉर्मल यूजर्स कर दूंगा तो आप वापस आओगे थोड़ा सा तो आपको यहाँ पे यूजर्स प्रिंट हो गया। मैंने स्टैटिक कर दिया था ना यहाँ पे जस्ट दिखाने के लिए कि यही डाटा है इसका। तो अब मैं इसको वापस से यहाँ पे यूजर्स कर देता हूँ। अब आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, सिंपली यूजर्स डॉट मैप ले सकते हो, और इसके लिए हमें पहले जे एस एक्स भी यूज़ करनी पड़ेगी। तो सिंपली लिखूंगा users dot map, and map के अंदर हम लोग चाहें तो एक आइटम ले सकते हैं एरो फंक्शन के साथ में, या फिर यहाँ पे यूज़र ले लो, सिंगल एक एक यूज़र करके इटरेट होगा ना, तो आप यहाँ पे यूज़र भी ले सकते हो, ठीक है। देन हम लोग यहाँ पे ले सकते हैं एच टू या फिर एच थ्री, जो भी आपको ठीक लगे, और यहाँ पे हम लोग एक लिंक भी ले सकते हैं, ठीक है। लिंक इंपोर्ट हुआ, यहाँ पे सिंपली लिखूंगा मैं यूज़र डॉट नेम, इसके अंदर नेम है कि नहीं है एक बार के लिए चेक करना पड़ेगा, हाँ नेम है, ठीक है। तो ये आ गया, सेव करूंगा यहाँ पे, एंड नाउ लेट्स सी हमें आउटपुट के अंदर क्या मिला। आउटपुट के अंदर कह रहा है कि जो लिंक है अनडिफाइंड है, ठीक है। इसको यहाँ पे एच रेफ देना पड़ेगा, एच रेफ, और इसके अंदर हम लोग सिंपली कर सकते हैं यहाँ पे यूज़र आईडी कर सकते हैं, बट ठीक है एक बार के लिए इसको इस तरीके से यूज़ करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे यूजर्स स्लैश लिखेंगे एंड देन डॉलर यूज़ कर सकते हैं हम लोग यहाँ पे, इसके आउटसाइड डॉलर यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे जो इसकी आईडी आ रही होगी वो यूज़र डॉट आईडी ये हम लोगों ने यूज़ कर ली। एंड ये आउटसाइड बंद होगा इसके। अब चेक करते हैं हमारे पास यहाँ पे क्या आया है। देखो हमारे पास एक प्रॉपर लिस्ट आ चुकी है यूज़र्स की, बट जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आईडी अवेलेबल नहीं है, ठीक है। और अगर आप इसका लिंक चेक करना चाहो तो, तो इस तरीके से इसका लिंक भी बन चुका है। परफेक्ट। अच्छा, बट हमें अब एक नेक्स्ट पेज बनाना है जिसके ऊपर जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो वो वाला पेज भी ओपन हो जाए इसकी आईडी के साथ में, ये भी हमें बनाना है। तो अब मैं क्या करूँगा, ये मैं यूज़र के अंदर ही चाहिए, सो मैं यहाँ पे आके सिंपली लिखूंगा एक और न्यू फोल्डर जिसको हमारा डायनेमिक फोल्डर होने वाला है, राइट। और आपको पता है कि जब भी हमें डायनेमिक फोल्डर क्रिएट करना होता है तो इस तरीके से हम लोग ब्रैकेट्स पहले देते हैं और उसका नाम, जैसे कि मैं यहाँ पे दे देता हूँ लेट से यूज़र आईडी दे देता हूँ, बेटर रहेगा। हाँ, यूज़र आईडी दे दें, कुछ भी नाम दे रख सकते हैं, मैंने यहाँ पे यूज़र आईडी नाम रख दिया इसका, ठीक है। एंड आफ्टर दैट इसके अंदर हम लोग एक और फाइल क्रिएट कर सकते हैं जिसका नाम हम लोग रख सकते हैं पेज डॉट जे एस। तो इस पेज डॉट जे एस के अंदर, ओके हाँ ठीक है, सो इस पेज डॉट जे एस के अंदर मैं फटाफट से काम करने के लिए इस वाले कोड को कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ, कर लूँ क्या, खुद ही खुद से लिख देते हैं यार, इतना टाइम नहीं लगने वाला। सो यहाँ पे लिखूंगा एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट फंक्शन पेज और यहाँ पे रिटर्न कर देंगे। रिटर्न करने के बाद में जस्ट एक डिव ले लेते हैं और इसके अंदर मैं यहाँ पे एक एच थ्री टैग लेके लिख देता हूँ यूज़र डिटेल पेज, ठीक है। सेव करूँगा, इसको मैंने रिलोड करा, देखो यूज़र डिटेल पेज आ गया। अब मैं कहीं पे भी क्लिक करता हूँ किसी भी यहाँ पे, लेट्स से कि मैंने इस पर क्लिक करा, user detail page, user detail page हर जगह पे आ गया विद आईडी। आईडी डायनामिक है, देखो यहाँ पे क्लिक कर क्लिक कर रहा हूँ आईडी वन आ रही है, इस पर क्लिक करूँगा आईडी फोर आएगी, इस पर क्लिक क्लिक करूँगा आईडी सेवन आएगी, आईडी डिफरेंट जा रही है, दैट्स ग्रेट. अच्छा, अब हमें क्या करना पड़ेगा ना, जब हमारे पास ये डिटेल्स आ गई तो इसको हमें एक बार के लिए जो एपीआई कॉल करी थी सेम एपीआई हम लोग यहाँ पे भी कॉल कर लेते हैं और इसका डिटेल्स डिस्प्ले करवा देते हैं थोड़ी, ठीक है। वैसे कोई ज़रूरत नहीं है बट स्टिल मैं यहाँ पे जो डिटेल्स है उनको डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ। सो उसके लिए आप लोग क्या कर सकते हो, जो हमने ऊपर ये वाली एपीआई कॉल करी थी ना, सेम इसी तरीके से आप यहाँ पे भी एपीआई कॉल कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे एपीआई कॉल करूँगा एंड जो सेम चीज़ थी हम लोगों ने यहाँ पे रखी थी सेम की सेम चीज़ मैं यहाँ भी रख लेता हूँ, यहाँ पे भी मैंने कर ली और इसको मैं यहाँ पे असिंक भी बना देता हूँ, असिंक भी बना दिया, ठीक है। अब जो यूज़र है ना इसके अंदर है अभी के लिए मल्टीपल डाटा। देखो अगर मैं हम्म, अच्छा इसके अंदर ना हमें एक और फोल्डर बाहर जाना पड़ेगा, ठीक है। तो अब ये प्रॉपरली काम करेगा, कोई एरर भी नहीं होना चाहिए। ग्रेट। अच्छा, जो हम लोगों ने यहाँ पे कंसोल करवाए सारे के सारे यूजर्स हैं, बट मैं चाहता हूँ कि एक ही यूजर यहाँ पे दिखे, मल्टीपल यूजर्स हमें यहाँ पे दिखाने नहीं है। तो आप सिंपली क्या कर सकते हो, यहाँ से पैरम्स निकाल सकते हो, ठीक है, या फिर आप प्रोप्स निकाल सकते हो यहाँ से, कोई दिक्कत नहीं है। सो, अगर इस प्रोप्स को आप यहाँ पे इंपोर्ट डिस्प्ले करवाओगे प्रोप्स, इसको सेव करोगे तो आपको यहाँ पे दिख जाएगा। ओके, यहाँ पे प्रोप्स नहीं आए, सॉरी, मुझे एक्चुअली प्रोप्स यहाँ पे यहाँ से निकालने हैं, नॉट यहाँ से। वापस आते हैं तो देखो प्रोप्स के अंदर हमें क्या दिख गया, यूजर की आईडी दिख गई, सर्च पैरम दिख गया, ठीक है। तो मैं अगर सिंपली यहाँ पे लिखता हूँ डॉट पैरम्स, इसको सेव करता हूँ तो अब हमें क्या मिल गई, यहाँ पे यूजर की आईडी भी मिल गई, डॉट यूजर आईडी, ठीक है, इस तरीके से लिखिए ना। हाँ, इसको सेव करूंगा तो हमें यहाँ पे सेवन मिल जाना चाहिए, ये हमें सेवन मिल गया, परफेक्ट। सो अब मैं क्या करता हूँ, जो ये मेरी आईडी है ना, इसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कॉन्स्ट करंट आईडी। इवन आपको डायरेक्टली यहाँ से पैरम से भी निकाल सकते थे, बट मैंने आपको जस्ट दिखाना चाहता कि किस तरीके से हम लोग प्रोप्स के अंदर पैरम्स के अंदर आईडी स्टोर करते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर मैं यहाँ पे सिंपली कर दूंगा इस आईडी को स्टोर इस तरीके से, एंड उसके बाद में यूजर्स का जो डेटा होगा ना, उसके अंदर से उसकी डिटेल्स निकालूंगा, जैसे कि यूजर्स, और इसके अंदर मैं आईडी पास कर दूंगा करंट आईडी। तो करंट जो ऑब्जेक्ट होगा हमारा, उसकी आईडी हमें यहाँ पे मिल जाएगी। देखो अभी के लिए हमारे पास जो यूजर एट है इसकी आईडी आ गई है, बट हमारे पास यूजर सेवन था, बिकॉज एरे हमारा कहाँ से स्टार्ट होता है, जीरो से, और यूजर्स हमारे कहाँ से स्टार्ट हुए हैं, वन से। तो आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ पे माइनस वन, जैसे माइनस वन करोगे तो अब देखो इसकी डिटेल्स आ गई हमारे पास यहाँ पे। अब अगर मैं वापस से यहाँ पे जाके जो हमारा कोई भी एक यूजर है, लेट्स से फर्स्ट वाला यूजर है, ठीक है, इस पर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे आके चेक करता हूँ, थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन करता हूँ, यहाँ पे तो देखो हमारा जो अच्छा सिक्स वाला यूज़र आ गया, आ, इसको मैं एक बार के लिए रिलोड कर लेता हूँ। तो जैसे ही रिलोड करा हम लोगों ने, देखो फर्स्ट यूज़र की आईडी हमें यहाँ पे मिल गई है, परफेक्ट। ओके, सो अब हम लोग इस जो आईडी है डेटा है इसको हम लोग यहाँ पे प्रिंट भी करवा सकते हैं। इवन मैं सिंपली एक और कॉन्स्ट ले सकता हूँ, यहाँ पे ले सकता हूँ यूज़र डेटा या फिर यूज़र डिटेल, जो भी आप देना चाहते हो उसको सिंपली इसके अंदर स्टोर करवा सकते हो, कंट्रोल सी करके। एंड अब मैं यहाँ पे कर देता हूँ यूज़र डेटा, यहाँ पे एच फोर टैग ले लो या फिर जो भी आपको टैग लेना वो ले सकते हो। सिंपली लिखोगे यहाँ पे यूज़र डेटा डॉट I D. तो जैसे आप यहाँ पे आओगे आपको आईडी दिख गई। सेम इसी तरीके से आप यहाँ पे नेम प्रिंट करवा सकते हो, नेम, सेम इसी तरीके से इसकी वेबसाइट चेक करते हैं, तीनों चीज़ें प्रिंट हो गई। देखो ये, और ये कहाँ से पता चली मुझे, इसका name, user name, email ID, address, website, सब कुछ यहाँ पे विजिबल है, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे दिखा दिया। ऑलराइट, अगर आप यहाँ पे लिख भी सकते हो आईडी, नेम, वेबसाइट, जो भी आप दिखाना चाहते हो वो दिखा सकते हो। एंड यहाँ पे आओगे तो आपको चीज़ें डिटेल्स मिल जाएगी, ठीक है। अच्छा, अब तक हमने जो भी काम करा है वो नॉर्मल काम करा है, इसके अंदर SSG का कुछ भी नहीं था। SSG का पॉइंट आएगा अब। ये सब कुछ इतना जो मैंने अब तक करा ना, इसका समझाने का रीजन ये था कि आपको मैं समझा पाऊँ कि SSG होने के बाद में किस तरीके से पेजेस जनरेट होंगे। देखो अब देखो, अब जब मैं सेकंड पेज के ऊपर जाता हूँ, सेकंड यूजर की डिटेल, थर्ड यूजर की डिटेल, फोर्थ यूजर की डिटेल, तो इन सारे के सारे पेजेस को मैं अगर स्टैटिकली स्टोर करवा लूँ तो हर बार एपीआई कॉल नहीं होगी, जिससे हमारा डाटा बचेगा और बिल्ड टाइम के ऊपर ही हमारे सारे सारे पेजेस जनरेट हो जाएंगे। कैसे? देखो अब सिंपली मैं यहाँ पे एक्सपोर्ट करूंगा, एक्सपोर्ट असिंक फंक्शन बनाना पड़ेगा, बट इस फंक्शन का नाम डेफिनेटली एक ही रहने वाला है, generateStaticParams, ठीक है। इस फंक्शन का नाम आप कुछ और नहीं रख सकते, अदरवाइज ये वाला फंक्शन काम नहीं करेगा। मैं एक बार के लिए स्पेलिंग चेक क्रॉस चेक कर लेता हूँ, अदरवाइज ये काम भी नहीं करेगा। हाँ परफेक्ट, सब कुछ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। और उसके बाद में आप अगेन ये दो लाइंस है ना, इनको कॉपी कर सकते हो, बिकॉज यहाँ पे आपको एक मैप लगाना पड़ेगा जो मैप आपके डायनेमिक पेजेस को जनरेट करेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे यूजर्स रख लिए। अब आप यहाँ पे करो इस फंक्शन के अंदर रिटर्न, जितने लूप्स इस फंक्शन के अंदर चलेंगे ना उतने हमारे पेजेस जनरेट होंगे। तो इसके अंदर कितने लूप चलेंगे, दस लूप चलेंगे, बिकॉज हमारे पास कितने डाटा है, डाटा यहाँ पे टोटल दस डाटा है। तो यहाँ पे अगर मैं यहाँ पे लगाता हूँ फंक्शन लगाता हूँ मैप, तो कितनी बार चलेगा, दस बार। तो दस के दस ये वाला जो स्टैटिक generateStaticParams है ये दस पेजेस को जनरेट कर देगा, ठीक है। ओके, सो इसको देखते हैं ये क्या कर रहा है अभी। सो यहाँ पे लिखूंगा मैं मैप, उसके बाद में सिंपली यूजर एंड देन एक एरो फंक्शन हम लोग बना सकते हैं और इसके अंदर मैं एक रिटर्न करवा सकता हूँ इस तरीके से, यूजर आईडी, यूजर आईडी, जो आपने इस पेज का नाम रखा है ना यहाँ पे यही नाम होना चाहिए, अदरवाइज स्टैटिक पेज जनरेट नहीं कर पाएगा। यहाँ पे इस आईडी के बिहाफ पे पता चलेगा इसको कि अच्छा मुझे कौन से पेजेस जनरेट करने हैं इस आईडी वाले, यूजर आईडी वाले, ठीक है। तो इन दोनों का नाम हमेशा सेम होना चाहिए, अलग अलग नहीं होना चाहिए। और इसमें आप क्या कर दोगे, यूजर डॉट आईडी, अगर ये स्ट्रिंग के अंदर नहीं है बिकॉज ये स्ट्रिंग की आईडी लेता है तो इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट कर दो टू स्ट्रिंग, ठीक है, दैट्स ऑल। अब अगर कोई इसके अंदर गड़बड़ नहीं है, अच्छा इसकी जरूरत नहीं है बिकॉज ये ऑब्जेक्ट है, अगर इसके अंदर कोई गड़बड़ नहीं है तो हमारे स्टैटिक पेजेस जनरेट हो जाने चाहिए, ठीक है। सेव करता हूं मैं और यहाँ पे मेरी बिल्ड है, इसको मैं स्टॉप करूंगा एक बार के लिए और सिंपली लिखूंगा npm run build and let's see क्या होता है। तो अब इसने बिल्ड जनरेट करनी स्टार्ट करी। यहाँ पे आपको एक एरर मिल गया, Okay, let me just check क्या एरर है ये। यहाँ पे आई थिंक ये कहने की कोशिश कर रहा है, इसने लाइन नंबर 12 पे एरर दिया। यहाँ पे इसको एक आईडी चाहिए बिकॉज ये मैप लूप के अंदर है ना। ओके, तो इसके अंदर हम लोग एक की दे सकते हैं या फिर एक आईडी, आई थिंक की देंगे तो चलेगा। इसका दे सकते हैं यूज़र डॉट आई डी, ये दे देते हैं। अब हम लोग वापस यहाँ पे आते हैं, इसको फिर से रन करते हैं। ऑल राइट, अच्छा अब आप देखो यहाँ पे आप चेक करो इसने क्या करा। इवन सबसे पहले इसने बताया SSG का कि यहाँ पे एक अलग से कॉलम आ गया, automatically generated at static HTML plus JSON, ठीक है, गेट स्टैटिक प्रॉप्स। और ये देखो इसने 3 पेजेस क्रिएट करे यहाँ पे, प्लस 7 मोर, 10 पेजेस क्रिएट करें। अब हमें ये मिलेंगे कहाँ पे, इस यहाँ पे अब आप नेक्स्ट के अंदर आओ, इसके अंदर सर्वर के अंदर पेजेस के अंदर आ, मुझे चेक करना पड़ेगा कहाँ पे जनरेट होते हैं। या मुझे मिल गए सब कुछ, वापस में कोलैप्स करता हूँ एक बार के लिए। तो अब आप आओगे नेक्स्ट के अंदर, आफ्टर दैट सर्वर के अंदर, ऐप के अंदर, यूजर्स के अंदर। तो आप यहाँ पे देख सकते हो 1 2 3 4, ये 5 पेजेस होंगे। आप बोलोगे ये क्या कोड है, ये देखो नेक्स्ट जैसे अपने हिसाब से कोड जनरेट करता है, बट आपको जो डाटा है ये Static Site Generation के हिसाब से आपके 10 के 10 पेजेस, क्योंकि आप देख सकते हो ना 10 ही क्यों जनरेट हुए, 12 क्यों नहीं हुए, 8 क्यों नहीं हुए, बिकॉज हमारे पास 10 ही रिकॉर्ड थे। आप चेक करोगे 10 रिकॉर्ड थे। And that's all for this part. कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है, मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। And please don't forget to subscribe my channel, like this video, share your feedback. और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys, thank you so much.